हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का GK by Diwan sir YouTube channel पे मैं स्वागत करता हूं। तो आज हमने एक नई पहल शुरू की है। ये पहल है साइंस। साइंस से संबंधित बहुत सारी समस्याएं सुनने को मिल रही है कि हम साइंस में क्या पढ़े क्या ना पढ़े। तो मैंने सोचा है कि आपके लिए डेली 20 क्वेश्चन साइंस के दूंगा और वो 20 क्वेश्चन कौन से होंगे, ये 20 क्वेश्चन इस टाइप के होंगे जो HSSC में पीछे एग्जाम में पूछे गए। आज जो प्रश्न हम करने वाले हैं 20 प्रश्न, ये सभी प्रश्न हरियाणा पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में और ग्रुप डी के एग्जाम में पूछे गए हैं। और इन सभी के आंसर जो आपको बताने वाला हूं वो आंसर जो HSSC ने इनके राइट माने हैं वो आंसर आपको बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, क्योंकि आपको पता है जब वीडियो बनाई जाती है इसके लिए पहले टाइपिंग करनी पड़ती है और टाइपिंग करने के बाद इसकी पीडीएफ बनाई जाती है, पीडीएफ बनाने के बाद रिकॉर्डिंग की जाती है। और बात करें अगर रिकॉर्डिंग में मिस्टेक हो जाए, क्योंकि एक तो लाइव करवाते हैं फ़र्क होता है, तो उसको दोबारा भी बनाना पड़ता है, तो भाई बहुत मेहनत लगती है। इस मेहनत को आप, आप फ़ायदा उठाओ इस मेहनत का, लेकिन साथ-साथ में लाइक और शेयर और जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। प्रश्न रहेगा पहला, खसरा और रुबेला के द्वारा होता है। खसरा और रुबेला किसके द्वारा होता है? तो खसरा और रुबेला ये आपको बता देता हूँ मैं, ऑप्शन नहीं बोलूँगा, सीधा आंसर दूंगा। किसके द्वारा होता है? वायरस, विषाणु द्वारा होता है। आपके लिए प्रश्न रहेगा खसरा और रुबेला के हरियाणा में ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, पशु और भैंस किस परिवार में आते हैं? प्रश्न क्या पूछा गया आपसे, सुनिए। पशु और भैंस किस परिवार में आते हैं? तो इनमें से जो ऑप्शन दिए गए हैं वो कोई आंसर नहीं है। इनमें से राइट आंसर रहेगा वो रहेगा जो मैंने ब्रैकेट में लिख रखा है, बोविडेई। क्या रहेगा? बोविडेई। बोविडेई इसका राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न देखिए, भ्रूण को जन्म देना क्या कहलाता है? भ्रूण को जन्म देना क्या कहलाता है? सोच लिया होगा आपने क्या आंसर आएगा, प्रसव। क्या आंसर आएगा राइट? प्रसव। भ्रूण को जन्म देना प्रसव कहलाता है। अगले प्रश्न पे चलिए। अगला प्रश्न रहेगा आपके सामने, नीली क्रांति किससे संबंधित है? बहुत आसान प्रश्न, क्रांति से संबंधित प्रश्न आते रहते हैं। देखिए तिलहन फसलें हैं, ये पीली क्रांति से संबंधित है। आपको पता है दूध, दुग्ध क्रांति, ये बात करें तो दूध उत्पादन से, जो श्वेत क्रांति है वो दूध उत्पादन से वर्गीज कुरियन के समय में चलाई गई थी। और जो मछली उत्पादन ऑप्शन डी दे रखा है आपको, मछली उत्पादन से संबंधित है। तो ये नीली क्रांति है, ये किससे संबंधित रहेगी? मछली उत्पादन से संबंधित रहेगी। राइट आंसर क्या रहने वाला है? नीली क्रांति किससे संबंधित है? मछली उत्पादन से। 1970 के दशक में ब्लू, ब्लू क्रांति चलाई गई थी, नीली क्रांति चलाई गई थी। अगले प्रश्न पे चलते हैं।
अगला प्रश्न रहेगा डॉट डॉट डॉट, मतलब खाली स्थान आपके सामने है, इसमें से भरना है। देखिए, इंजाइम ग्लूकोज को इथाइल एल्कोहल, इंजाइम ग्लूकोज को एथाइल एल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड में रूपांतरित करता है। यानी वो कौन सा आपके सामने ऑप्शन है जो इंजाइम ग्लूकोज को इथाइल एल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तन करता है? तो आंसर क्या आएगा? जाइमेज। इसे किण्वन प्रतिक्रिया भी कहते हैं। अगला प्रश्न देखिए, चिल्ली सोरा है, तो चिल्ली सोरे का आपका सूत्र बताना है, बहुत ही इजी है। चिल्ली सोरा क्या है, आपने सोच लिया होगा। जी हाँ, आपने सही सोचा है। आंसर क्या जाने वाला है? ए। तो आंसर रहेगा N A N O three, N A N O three chilli सोरे का रासायनिक सूत्र है। अगला प्रश्न, एक दिए गए स्थान और समय और वायुमंडल की स्थिति को क्या कहा जाता है? बहुत ही आसान है। एक स्थान दे दिया गया, एक समय दे दिया गया निर्धारित, उसकी वायुमंडल की स्थिति को क्या बोलेंगे? तो उसको बोलेंगे हम क्या? मौसम। वैसे ये ज्योग्राफी का भी क्वेश्चन है, ध्यान में रहे। आपको एक समय, एक निश्चित स्थान दिया गया है, साथ में समय भी दिया गया है, तो उसको क्या बोलते हैं? उसको मौसम बोलते हैं। और लंबे समय तक के लिए बताया जाए उसे क्या बोलते हैं? जलवायु बोलते हैं। अगले प्रश्न पे चलते हैं। पृथ्वी के चारों ओर एक अदृश्य गैस की चादर क्या कहलाती है? पृथ्वी के चारों ओर अदृश्य गैस की चादर क्या कहलाती है? तो पृथ्वी के चारों ओर जो अदृश्य चादर की गैसें हैं वो क्या कहलाती है? वायुमंडल कहलाती है। क्या कहलाती है भाई? वायुमंडल कहलाती है। सेम एज ऑप्शन भी ऐसे आए थे HSSC के अंदर जो आपको मैंने टाइप करके दे रखे हैं। अच्छा, गैलेन है, तो गैलेन क्या है? गैलेन क्या है, इसका आपको सूत्र बताना है। किसका? गैलेन क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। गैलेन है, गैलेन है किसकी आपको बता देता हूँ। इसकी पीडीएफ, इसकी पीडीएफ आपको मिलने वाली है, नीचे लिंक मिलेगा टेलीग्राम का, उस टेलीग्राम पे लिंक के ऊपर आपको कल, कल की तारीख में आपको लिंक डाल दिया जाएगा, उस पर क्लिक करके आप लिंक से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आएगा पीबीएस। क्या आएगा? पीबीएस, सेकंड बी आंसर आएगा, राइट आंसर। अगले प्रश्न पे चलते हैं। गेहूं की बैंकिंग गुणवत्ता किसके कारण होता है? यानी गेहूं की बैंकिंग गुणवत्ता डॉट डॉट के कारण होता है। गेहूं की बैंकिंग गुणवत्ता की बात की जा रही है, किसकी बात हो रही है? गेहूं की बैंकिंग गुणवत्ता। तो इसका राइट आंसर क्या ले, क्या रहने वाला है? आंसर रहेगा इसका सही, हम बात करें गेहूं की बैंकिंग गुणवत्ता का, बी। क्या रहने वाला है? बी, ग्लूटेन। क्या आंसर रहेगा? ग्लूटेन। ध्यान में रखना, ग्लूटेन। अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न काफी बड़ा है, अच्छे से समझ लेना। जब हृदय की मांसपेशियों को पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं पहुंचती, मतलब ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगी हृदय की मांसपेशियों को तो, तो तुरंत छाती में दर्द होगा। अब छाती में दर्द होगा, लक्षण दिखाई देंगे, तो इसका आंसर क्या रहेगा? कारण क्या होता है? कारण होता है एंजिना पेक्टोरिस, एंजिना पेक्टोरिस। अगले प्रश्न पे चलते हैं। एक विद्युत विभव के अंतर्गत कलीलिया कणों की गति को क्या कहते हैं? एक विद्युत विभव के अंतर्गत कलीलिया कणों की गति को क्या कहते हैं? तो इस गति को क्या कहा जाता है? विद्युत का संचालन, विद्युत का संचालन कहते हैं। अगले प्रश्न पे चलिए। सभी प्रश्न पूछे हुए हैं कोई ना कोई एग्जाम में। जन्मजात रोग प्रतिरोधकता का शरीर क्रिया रोधी निम्नलिखित में से कौन सा है? चुनिए। प्रश्न सुनिए, जन्मजात रोग प्रतिरोधकता का शरीर क्रिया रोधी कौन सा है इनमें से? तो इसमें से राइट आंसर रहेगा इसके अंदर हमारे शरीर पर त्वचा। क्या आंसर रहेगा? हमारे शरीर पर त्वचा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न बहुत ही आसान है, आप सभी के लिए इजी रहेगा। जुगाली करने वाले आमसे अमावस्य, जम, जुगाली करने वाले अमाशय से कितने भाग में बंटा है? अमाशय, उनका जो अमाशय है वो कितने भाग में बटा है? चार भागों में। जो पशु जुगाली करते हैं उनका अमाशय कितने भागों में बटा होता है? चार भागों में बटा होता है। अगले प्रश्न पे चलिए। देखो, प्रकाशानुग्रह, प्रकाशानुग्रह है, तो प्रकाशानुग्रह क्या है? तो आंसर रहेगा इसका ए। क्या आंसर रहने वाला है? ए, प्रकाश की ओर पौधे की प्रतिक्रिया। क्या आंसर होगा? प्रकाश की ओर पौधे की प्रतिक्रिया। अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न नंबर सोलह, तांबा आदर कार्बन डाइऑक्साइड के साथ वायु में अभिक्रिया कर हरे रंग की क्या बनाता है? तांबा आदर कार्बन डाइऑक्साइड के साथ मिलकर वायु में अभिक्रिया करके रंग हरे रंग की क्या बनाता है? कॉपर कार्बोनेट। क्या बनाता है? कॉपर कार्बोनेट। ध्यान रहे। क्वेश्चन नंबर सत्रह, एक गोलाकार दर्पण और पतले गोलाकार लेंस। एक गोलाकार दर्पण है, एक पतला लेंस है, एक गोलाकार लेंस है पतला, दोनों की ही फोकस लंबाई 25 सेंटीमीटर है, तो दर्पण कैसा होगा? तो दोनों हो सकते हैं इसमें, अपने दोनों उत्तल होंगे। क्या होंगे? दोनों उत्तल होंगे, ध्यान में रखना इस कंडीशन में हमेशा दोनों उत्तल। बारिश की बूंदें खालिस्तान के कारण गोल होती है। बारिश की बूंदें किसके कारण गोल होती है? जल का पृष्ठीय तनाव, जल का पृष्ठीय तनाव के कारण। सत्रह दो बार आ गए हैं तो इसका मतलब इक्कीस क्वेश्चन बन गए हैं इसके अंदर। एक क्वेश्चन आपके लिए अधिक है। अगर एक ज्योग्राफी का आ गया तो साइंस के फिर बीस क्वेश्चन पक्के हैं। बोरेक्स के निर्माण में प्रयुक्त होता है, जो बोरेक्स बनता है उसके, वो बोरेक्स के निर्माण में प्रयुक्त होता है। क्या प्रयुक्त होता है बोरेक्स के निर्माण में? धावन सोडा। ठीक है, क्या प्रयुक्त होता है? धावन सोडा प्रयुक्त होता है, वॉशिंग सोडा बोले जिसे हम। अगला, वह उपकरण जो ध्वनि को विद्युत तरंगों में बदलता है। ध्वनि होती है ना, उनको विद्युत तरंगों में कौन बदलता है? तो ध्वनि को विद्युत तरंगों में बदलने का काम करता है माइक्रोफोन। कौन करता है? माइक्रोफोन करता है ध्वनि को विद्युत तरंगों में बदलने का काम। उन्नीस हो गए प्रश्न। लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आखिरी प्रश्न रहेगा, निम्नलिखित में से कौन सा एक पादप हार्मोन है? निम्नलिखित में से कौन सा एक पादप हार्मोन है? तो gk by Diwan sir YouTube channel को सब्सक्राइब करेंगे अभी जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, क्योंकि आपके लिए बड़ा बेनिफिट होने वाला, फ़ायदा मिलने वाला है आने वाले एग्जाम के लिए। मैं डेली पीछे के जो पूछे हुए प्रश्न है उनका आंसर दूंगा। तो कौन सा पादप हार्मोन है निम्नलिखित में से? तो सुन लीजिए, आंसर होगा साइटोकाइनिन। क्या आंसर रहेगा? साइटोकाइनिन। तो साइटोकाइनिन इसका राइट आंसर है, पादप हार्मोन है ये एक। तो भाई जिस तरह से हमने ये बीस क्वेश्चन किए, केवल हमने ग्यारह मिनट में इन सभी को क्वेश्चनों को क्लियर कर लिया है। तो देखिए इसी तरह से मतलब एक मिनट में दो प्रश्न पढ़ रहे हैं। बच्चों के कमेंट आए थे, आप सभी के कमेंट आए थे, मैंने एक एक का कमेंट पढ़ा था। तो कुछ एक का कहना था कि आप चार ऑप्शन मत बोलिए, टाइम ख़राब होता है। तो मैंने इस वीडियो में चार ऑप्शन नहीं बोले हैं, आपकी बात बिल्कुल मानी गई है। जो भी आपकी अभी भी नई राय है, कोई और राय देना चाहता है कि हाँ थोड़ा सा आप ये कीजिए वो कीजिए, तो ये वो भी आपके कहने पे हम करेंगे। लेकिन एक चीज़ मेरे कहने पे अभी इस वीडियो को लाइक करेंगे और जितने भी स्टडी ग्रुप है, जितने भी स्टडी ग्रुप है आपके व्हाट्सएप पे सभी में सेंड करेंगे, फेसबुक पे शेयर करेंगे और इंस्टाग्राम टेलीग्राम जो भी चलाते हो उन सभी पे शेयर करने का काम करेंगे। और जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेना, और जो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन होता है ना वो ज़रूर दबा लेना भाई, ठीक है। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए राम राम, गुड बाय।